ये के मैं फिर आज इस घटना के उपर तेंत कश्ट के साथ दुख जताता हूँ अपना समभेदना सारे मुर्तक परिवारों के प्रती है जो आहात हुए हैं जो विभिन होस्पिटाल में हैं जो घर लोटे हैं सभी की चिंता हम लोगों के पास है और कल परधान मंतर जी सब को संभालने के लिए खुद आये थे और हमारी दाई तो बनती है कैसे ये नर्मालची बढ़े कि नर्मालची हो जाए रिस्टोरेशन काम भी शुरू हो गया है आप देख रहे हैं तेजी से कैसे ये काम हो रहा है मेरा पूरा भरसा है हम नर्मालची की ओर बढ़ रहे हैं और रिस्ट्यू काम कालशे हो गया था कुछ लोगों की जान गई है अतिनत कश्टकी खबर है ये और सभी को जो आहात हुए हैं सब की चिंता किया जा रहा है फ्री ट्रेन चलाये गया है लाजिस्टिक की वेबस्ता किया जा रहा है घर तक के से जल्द ही पहुंचे उसकी रेलेवे की ओर से सब चिंता किया जा रहा है साथ जो यहां का जो क्योंकि इसके एक डेथ की एक प्रक्रिया जो यहां मैंने काल स्तानिय प्रसाशन से समझ के समझ पाया साथ उसी प्रक्रिया के अंदर 270 कुछ प्लस ऐसा नंबर आ रहा है लेकिन इतने बड़े हांसा में एक आधा साथ कुछ लोग क्रिटिकल कंडिशन मे मिडिकल में भी है भगवान उनको और जल्दी सुस्ता कर दे देखे मैं इस खेड में कोई राजनितिक भासन नहीं कहना चाहता हूं हमारी देश की रेलिवे ये बहुत एक सदियों का संगठन है उसकी कॉंपिटेंसी पे हमें भरोसा है इस प्रकार की हाथसा होने के बाद जो इनकोरी प्रक्रिया होती है उसी को हम सब पहले भी निर्वर किये हैं इस बार भी हम भरोसा कर रहे हैं एक बार रेलिवे अपना लॉजिकल इनकोरी कर ले फिर उसकी घटना की जिसे कल में इतना आज दोहरा होंगा परधान मंत्र जी ने कहा कि हमें इसको गंभीरता से लिया है और हम सभी को किशी को उसमें से कोई इन्वालव वह बेक्ति को हम उसमें से छोड़ेंगे नहीं